Hello friends, welcome to Super Technicals. तो दोस्तों, आज की वीडियो में बताएंगे आपको कि जब भी हम जैसे मर्चेंट को किसी भी दुकानदार को पेमेंट करते हैं तो उनका जो साउंड बॉक्स बोल के बताता है, वैसे आपका भी फ़ोन बोल के बताएगा आपके जो भी UPI PEYMENT आएगी। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। इसके लिए हमको सबसे पहले प्ले स्टोर पे चलना है। तो हम प्ले स्टोर अपना ओपन कर लेंगे। चलिए प्ले स्टोर ओपन कर लेते हैं। और ओपन करने के बाद आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी होगी, इंस्टॉल करनी होगी अपने फ़ोन पे। चलिए हमारा प्ले स्टोर ओपन हो गया है। अब यहाँ पे UPI payment announcer लिख के हम सर्च करेंगे। चलिए लिख के हम सर्च करते हैं UPI payment announcer, ये लिखेंगे और सर्च करते हैं। और सर्च करने के बाद इस एप्लीकेशन को हमको इंस्टॉल करना है। देखिए ये एप्लीकेशन आ गई है, ठीक है, एक बहुत छोटी सी एप्लीकेशन है। इस एप्लीकेशन को हमको इंस्टॉल करना है अपने फ़ोन में और थोड़ी सी इसमें सेटिंग करनी है, ठीक है। तो इसको हम इंस्टॉल कर लेते हैं। और इंस्टॉल करने के बाद आपको चाहे phone pay, Google pay, Paytm कोई भी हो, ये सभी की आपको अनाउंस करके बताएगा। अब इसको हम ओपन कर लेते हैं। ये ओपन करेंगे एप्लीकेशन को यहाँ पे, तो ये आपको टर्म्स एंड कंडीशन शो कर रहा है। तो आपको यहाँ पे एक्सेप्ट कर लेना है इसकी टर्म्स एंड कंडीशन को। देखिए आप चाहें तो पढ़ भी सकते हैं इसको, तो मैं यहाँ पे एक्सेप्ट कर ले रहा हूँ, ठीक है, एक्सेप्ट करेंगे। अब ये देखिए आपको ये बोल रहा है कि ये आपके नोटिफिकेशन को एक्सेस करेगा, जो भी आपके फ़ोन पे नोटिफिकेशन आएंगे उसको एक्सेस करेगा, ठीक है। तो आपको यहाँ पे ओके करेंगे, तो जैसे ही आप ओके करेंगे तो ये आपको आपके फ़ोन की सेटिंग में ले जाएगा कि देखिए यहाँ पे आपको इसको ऑन करना है UPI payment announcer को। तो नोटिफिकेशन ऑन करेंगे तो आपका फ़ोन बोलेगा कि देखिए ये डेंजर है, क्योंकि ये आपके एसएमएस और आपकी नोटिफिकेशन को एक्सेस करेगा, उसको पढ़ सकता है एप्लीकेशन। तो इसमें कोई इशू नहीं है, यहाँ पे आप ओके कर देंगे, अलाउ कर देंगे इसको, ठीक है, क्योंकि कोई बगैर नोटिफिकेशन को पढ़े ये अनाउंस तो कर नहीं सकता है। तो यहाँ पे आपको ओके कर देना है। प्ले स्टोर की ऐप है तो कोई इशू नहीं है। अब यहाँ पे आपको सेटिंग करनी होगी, तो सेटिंग के लिए आपको ये नीचे जो प्रेफरेंस का ऑप्शन दिख रहा है, तो प्रेफरेंस के ऑप्शन को आपको टैप करना है। अब यहाँ आपको ध्यान देना है, मेन मेन चीज़ें तो ये खुद ही टिक लगा रहेगा, तो जो नहीं लगी हैं वो आपको कुछ चीज़ें टिक लगानी होंगी। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ। रीड पेमेंट इन्फो और अनाउंस पेमेंट के ऊपर टिक लगे रहने देंगे। इसके बाद यदि आप सेंडर का नाम चाहते हैं तो इसके ऊपर टिक लगा देंगे। और यदि आप चाहते हैं कि और भी किसी भाषा में चेंज करना तो आप अपने हिसाब से भाषा यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं। दोनों में चाहते हैं तो हिंदी इंग्लिश दोनों सेलेक्ट कर लेंगे। और यहाँ जिस भी यूपीआई में आप चाहते हैं कि आपको अनाउंस करे तो आप उसी यूपीआई को सेलेक्ट या डीसेलेक्ट कर सकते हैं। यदि सभी यूपीआई को सेलेक्ट रहने देते हैं तो कोई भी यूपीआई से आपकी पेमेंट आएगी तो ये आपको अनाउंस करके बताएगा। तो इस प्रकार फ्रेंड हम इस अनाउंसर को यूज़ कर सकते हैं। कभी-कभी होता है कि ये फर्स्ट टाइम आपका काम नहीं करता है, तो आपको घबराना नहीं है, आपको अपने फ़ोन को रीस्टार्ट कर देना है और उसके बाद ये एप्लीकेशन काम करने लगेगी। जो भी आपकी UPI PEYMENT RECEIVE होगा उसको ये अनाउंस करके बताएगा। फ्रेंड्स यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching video.